तो हम महिलाओं की तरफ से कहेंगे और किसानों की तरफ से कहेंगे।
ने उस तरह से अमेठी को लिया नहीं।
काफ़ी बेरोजगार युवा टहल रहे हैं।
सबसे बड़ी चीज़ है अगर ये जिला न होता।
सरकार किसानों के प्रति न देख करके किसी भी महिला को कोई प्रॉब्लम हो तो महिला डॉक्टर वहाँ पर नहीं है।
2024 के लोकसभा चुनाव में सबसे हॉट सीट इस वक्त अमेठी है। अमेठी इसलिए भी हॉट सीट है क्योंकि यहाँ की जनता एक समय तक मान के ये चल रही थी कि Rahul Gandhi यहाँ से प्रत्याशी होंगे। भारतीय जनता पार्टी ने एक तरफ smiriti irani को पहले ही चुनाव मैदान में उतार दिया था, पर अब Rahul Gandhi और गांधी परिवार के 40 साल से सहयोगी रहे kl sharma को कांग्रेस ने यहाँ से प्रत्याशी उतारा है। पूरे देश की निगाहें इस बात पर हैं कि क्या Rahul Gandhi ने जो सीट छोड़ी है वहां से क्या होगा, kl sharma क्या वहां चुनाव जीतेंगे। अमेठी के लोगों के बीच में है, अमेठी की जनता हमारे साथ है, उनसे बातचीत करेंगे और समझेंगे। ये बताइए, अमेठी जो कल हुआ या Rahul Gandhi जिस तरीके से यहाँ न ल-, नहीं लड़े, kl sharma चुनाव लड़ रहे हैं, आप लोग कैसे देखते हैं Rahul Gandhi को? आप चाहते थे चुनाव लड़ें या उनके न लड़ने पर क्या कहेंगे?
देखिए, चुनाव कांग्रेस का है और बीजेपी का है, तो कांग्रेस लड़े, चाहे Rahul Gandhi लड़े, चाहे उनका कोई भी लड़े, कांग्रेस का समर्थन है।
हम्म, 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 हम्म। आप यहीं की रहने वाली हैं?
चाहे Rahul Gandhi लड़े चाहे।
जी।
आ, किस तरीके से देखती हैं यहाँ के चुनाव को? smiriti irani जो 14 में चुनाव लड़ी हार गई, 19 में लड़ी जीत गई, Rahul Gandhi उसके बाद नहीं आए, 24 में था कि आएंगे पर नहीं आए, kl sharma को चुनाव लड़वा रहे हैं, कैसे देखती हैं इस पूरी राजनीति को आप?
हम लोग देखते हैं कि कांग्रेस पार्टी को समर्थन तो जनपद से बहुत ज़्यादा था, है नहीं, लेकिन kl sharma को उतारने से कहीं ना कहीं उनको दिक्कत होगी।
अच्छा,
जो Rahul Gandhi या प्रियंका गांधी के आने से होता वो kl sharma के आने से नहीं होगा, क्योंकि ये सीट हमेशा गांधी परिवार की रही है। लोगों ने बदलाव किया, बदलाव में लोगों को उसका इजाफा भी हुआ। जैसे smiriti irani जी आई हैं तो हम महिलाओं की तरफ से कहेंगे और किसानों की तरफ से कहेंगे। किसानों को 30 से 35% सम्मान निधि मिल रही है और 100% जितने किसान हैं सब किसानों की खेती को जानवर चट कर रहे हैं। उधर उर्वरक में इतनी महंगाई आ गई है कि सरकार किसानों के प्रति न देख करके सीधे अपना फायदा देख करके सब्सिडी न देने का अलाउड कर दिया है। कम से कम बोरे की खाद आ रही है और बोतल की नैनो यूरिया, नैनो डीएपी सबके ऊपर ज़बरदस्ती थोप रहे हैं।
अच्छा,
और smiriti irani जी यहाँ की सांसद हैं, हम लोगों को खुशी थी कि बदलाव होगा तो कुछ लाभ होगा। स-, अपने जनपद के चंद कदम दूर पे महिला जिला अस्पताल नहीं, संयुक्त जिला चिकित्सालय है, वहाँ पर आप चले जाइए, हफ्ते में 2 दिन महिला डॉक्टर आती हैं। किसी भी महिला को कोई प्रॉब्लम हो तो महिला डॉक्टर वहाँ पर नहीं है। अल्ट्रासाउंड की मशीन लगी हुई है, पूरे जनपद में 1-2 हैं, मुख्यालय पे है, ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन 3 दिन चलती है। कारण कि उनकी कोर्ट केसें इतनी लगी रहती हैं कि डेली वो आ नहीं सकते।
तो ये, ये जो तमाम इश्यूज हैं इस पर smiriti irani से आपने बातचीत की, उनको अपनी समस्याएं या आप लोग ने, आपका कोई प्रतिनिधिमंडल उनसे मिला अपनी समस्याएं?
तो smiriti irani जी से एक बार हम अस्पताल में मिले थे, अस्पताल का वो फीता काटने गई थी, जो ये कोरोना के समय में। हमने जिस चीज़ के लिए कहा था उसको उन्होंने करा दिया, क्योंकि छोटे बच्चों का जन्म जो होता है तो उनकी एज कम होती है या वज़न कम होता है, ऐसी स्थिति में रेफर किए जाते थे पेशेंट, तो भैया बच्चा खत्म हो जाता था, माँ बिलखती रहती थी। उसको उन्होंने आठ दिन के अंदर करा दिया। जो बात हमने कहा था उसको उन्होंने करा दिया है, उसके लिए उनको धन्यवाद है। लेकिन महिलाओं की प्रॉब्लम जस की तस बनी है, ना महिला डॉक्टर की वहाँ पोस्टिंग होती है और जो आती भी हैं समस्याएं हैं।
अमेठी में समस्याएं हैं स्मृति, आप क्या देखते हैं, क्या समस्या है अमेठी में भी?
अमेठी में भैया वही समस्या है जो भाभी जी बता रही हैं वो सही है और बाकी जो है कांग्रेस का सपोर्ट पूरा है।
नहीं, आप आपके हिसाब से हाँ,
अमेठी से कांग्रेस निकल रही है हमारे यहाँ जीत रही है कांग्रेस।
हाँ, कांग्रेस से कोई भी लड़े।
हाँ। कोई भी लड़े उनके परिवार के कोई भी सदस्य लड़ रहा है। कांग्रेस से सपोर्ट है और कांग्रेस को हम लोग चाहते।
ये बताइए क्या मुद्दे हैं अमेठी के, अमेठी के अपने मुद्दे क्या हैं?
नहीं नहीं, अमेठी के मुद्दे हैं जो अभी माननीय कह रही हैं, ये सही कह रही हैं, लेकिन मैं बसपा प्रत्याशी का समर्थन कर रहा हूँ, इसलिए कि आप जिस जगह ये डिबेट करा रहे हैं मुख्यालय, सबसे बड़ी चीज़ है अगर ये जिला न होता तो आज एक गांव होता। इसको माननीय बहन कुमारी मायावती जी ने जिला बना करके इसका बहुत बड़ा विकास किया है। अगर जिला न होता तो इतना बड़ा विकास न होता और एक गांव रह जाता है। इसलिए मैं अपना समर्थन जो है, हाँ, अच्छा काम किया जी।
आपके हिसाब से बहुजन समाज पार्टी ने अच्छा काम किया अमेठी? आ, क्या शुभ नाम है आपका?
मेरा नाम गुंजन सिंह है।
गुंजन जी, ये बताइए अमेठी जिस तरीके से चौदह के बाद जो स्थितियां यहाँ की बदली और smiriti irani हालांकि उसके बाद चुनाव हारने के बाद आती रही, उन्नीस में जीती, लेकिन Rahul Gandhi हारने के बाद नहीं आए। चौबीस में एक उम्मीद थी लोगों को कि Rahul Gandhi शायद वापस से लड़े, पर वो नहीं लड़के kl sharma जी लड़ रहे हैं। कैसे देखती हैं इस पूरी राजनीति को, आप क्या कहेंगे?
देखिए, अगर kl sharma जी को भेजा गया तो उन्होंने भी तीस साल तक कांग्रेस में बड़ी तपस्या की है और एक तरह से देखा जाए तो उन्होंने भी क्या कहते हैं Rahul Gandhi जी के परिवार को लड़ाया है। आदरणीय वो सोनिया गांधी जी के साथ रही हैं और Rahul Gandhi के साथ पूरा उनको सब पता है। जितना मतलब अगर गांव लेवल पे देखा जाए तो किशोरी जी को पूरी तरह से उनको सब पूरी जानकारी है। और देखिए भैया, अगर अमेठी का मेन मुद्दा देखा जाए तो वो रोटी, कपड़ा और स्वास्थ्य और शिक्षा है। और अगर उसको देखा जाए तो तरह से अगर smiriti irani जी ने यहाँ पे कोई काम नहीं किया है। बताइए, वो कपड़े की मंत्री हैं, लेकिन उन्होंने अभी तक यहाँ पे कोई भी कोई भी यहाँ पे ऐसे कोई कपड़े की मिल नहीं की, इसे जो काफ़ी बेरोजगार युवा टहल रहे हैं, कम से कम उनको रोजगार तो मिलता, वो भी नहीं मिल रहा है। तो आज की डेट में इतना जानिए ना हिंदू खतरे में है ना मुसलमान खतरे हैं, नरेंद्र मोदी से भारत का संविधान खतरे में है, इतना जानिए। तो हम लोग यहाँ से खाली kl sharma जी को जिताने का काम करेंगे, इंडिया अलायंस जीतेगा डेफिनेटली।
मुद्दे क्या हैं सर अमेठी के?
अमेठी के मुद्दे बहुत हैं। अमेठी की जनता ने माननीय smiriti irani जी को जिताया था तो इस उद्देश्य से नहीं जिताया था कि राहुल जी को जब हराया तो आप सोचिए कितने बड़े व्यक्ति को उन्होंने चुनाव हराया था। उस स्तर का काम नहीं हुआ जिस स्तर से भारत के प्रधानमंत्री के क्षेत्र के उनके बेटे को, कांग्रेस पार्टी के उपाध्यक्ष को अमेठी की जनता ने चुनाव में मात दी।
उस अनुसार smiriti irani ने या भारतीय जनता पार्टी ने कहा जाए कि भाजपा ने उस तरह से अमेठी को लिया नहीं कि
जैसे स्मृति जी अलग अलग जगहों पे कहती हैं कि कांग्रेस ने कुछ नहीं किया, हमने इन पाँच सालों में अमेठी को बहुत कुछ दिया।
ये आप ये आपने
नहीं, मैं वही आपसे जानना चाह रहा हूँ, क्या इस पाँच साल में आपने क्या चीज़ें देखी, क्या नया हुआ है अमेठी में, या कुछ पुरानी जो चीज़ें थी वो क्या रही?
अमेठी में कुछ नया नहीं हुआ है। अमेठी में यही हुआ है कि जो ये मतलब यहाँ का युवा है बेरोजगार हुआ। राजीव जी के ज़माने में, राज्य राहुल जी के ज़माने में यहाँ आपने देखा भारतीय भर्ती ग्रुप सेंटर सीआरपी का खुला हुआ है छेड़ा में, बहुत सारे कार्य हुए हैं। बीआरओ अमेठी राजीव जी की देन थी, जो बच्चे जाते थे इस मंडल के, यहीं के नहीं, फैजाबाद जो मंडल था जितना क्षेत्र उसमें लगता था, बीआरओ अमेठी से भर्ती होकर के आज हर गाँव में आपको बच्चे मिलेंगे। फौज के जो भी बच्चे हैं वो सब राजीव जी की देन है। भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार आई तो 2004 में उसके पहले वो अपना लेकर के चले गए, यहाँ से बीआरओ अमेठी लखनऊ चला गया था। तो राजीव जी की जो यहाँ कल्पना थी, आपने बहुत सारे लोकसभा क्षेत्र आप स्वयं देखे होंगे। इस लोकसभा क्षेत्र में आप प्रवेश कीजिए तो उधर सीआरपी ग्रुप सेंटर है, इधर जो है आई ट्रिपल I T थी, उसको आप उन्होंने समाप्त कर दिया। डिस्कवरी पार्क को उठा ले गई, मेगा फूड पार्क को ले गई, मालविका का उद्घाटन किया था उसको भी नहीं चलने दिया। smiriti irani जी ने, भारतीय जनता पार्टी ने, smiriti irani जी की बात जाने दीजिए, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अमेठी की चर्चा बार बार करते हैं, लेकिन ये मैं उनसे कहूँगा आपकी मीडिया के माध्यम से कि भारत के जिस प्रकार से वो परेशान हैं गांधी नेहरू परिवार को लेकर के, उनको इस परिवार के लिए एक अलग संविधान बना देना चाहिए कि चुनाव ही न लड़ सके परिवार तो ज़्यादा अच्छा होगा।
भारतीय जनता पार्टी के लोग ये कह रहे हैं कि जो डरो मत का नारा दे रहे थे, लोगों को कह रहे थे आप डरिए मत, वो अमेठी से डर के भाग गए।
नहीं, ये डरो मत कहाँ कौन भाग गया, ये विश्वास की लड़ाई है। उस परिवार ने अपने विश्वास को, kl, kl sharma जी कैंडिडेट नहीं है, वो गांधी नेहरू परिवार के विश्वास के रूप में भेजे गए हैं। अमेठी की जनता जो पिछली बार अपनी भूल की थी उस भूल को सुधारे और अपने विश्वास को जतावे, आगे आने का निमंत्रण उनको पुनः दे। ये विश्वास का चुनाव, kl sharma कैंडिडेट नहीं है, वो गांधी नेहरू परिवार के विश्वास हैं। यहाँ की जनता के लिए विश्वास भेजा गया है और वो विश्वास आगे काम आएगा।
आपको लगता है Rahul Gandhi जी डर के अमेठी छोड़े या उसके पीछे की रणनीति आप क्या समझते हैं kl sharma जी को जो?
देखिए, राहुल जी का घर है। अभी आपने एक क्वेश्चन किया था कि राहुल जी हारने के बाद यहाँ नहीं आए हैं। देखिए, वो पैन इंडिया नेता हैं, ठीक है, उनके पास समय नहीं रहता है, फिर भी वो यहाँ पे हारने के बाद चार बार आए हैं, ठीक है। और और रायबरेली अमेठी में बहुत कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है, ठीक है, दोनों उनका घर है, वो चाहे जहाँ से लड़ेंगे बम्पर वोटों से जीतेंगे। अभी बात हुई काम की, मैं दसियों काम ऐसे गिना सकता हूँ जो राष्ट्रीय स्तर के काम हुए हों। smiriti irani जी हो दस साल से केंद्रीय मंत्री हैं, पाँच साल से सांसद हैं, कोई पांच काम ऐसा बता दें जो राष्ट्रीय स्तर का हुआ हो। वो राष्ट्रीय स्तर का काम राहुल जी ने किया है, रेल नीर फैक्ट्री किया है, मेगा फूड पार्क लाए थे, ट्रिपल आईटी लाए थे, एफडीआई लाए थे, इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट लाए थे, वो गन फैक्ट्री वो लाए थे, एफएम सेंटर लाए थे, यहाँ रेल नीर था, यहाँ पे सैनिक स्कूल है, यहाँ पे सीआरपीएफ सेंटर है, यहाँ पे आदि ऐसे बहुत सारे कार्य हैं जो एक राष्ट्रीय स्तर काम हुए।
इस बार भी जनता जो है उम्मीद लगाए बैठी थी smiriti irani जिता के कि हो सकता है यहाँ कुछ ऐसे काम हो जो कि राष्ट्रीय स्तर हो, लेकिन वो नहीं हो पाए। इसलिए इस बार जनता पूरा उनको यहाँ से हटाने के मूड में और किशोरी लाल शर्मा जी बम्पर वोटों से जीतेंगे।
आप कांग्रेस के समर्थक हैं या आप आम आम नेता हैं, आम आम जनता हैं? आपको
देखिए ये अमेठी है, यहाँ अमेठी में सभी कांग्रेस के समर्थक आपको मिलेंगे, इसलिए कि अमेठी की जो पहचान है वो कांग्रेस से है, गांधी परिवार से है। मैं कम से कम पच्चीसों राज्य घूमा हूँ, मैं वहाँ केवल जाता हूँ अमेठी बताता हूँ, और अमेठी बताने पर केवल यही होता है कि अच्छा आप गांधी परिवार Rahul Gandhi जी के क्षेत्र से आए हो। जब वहाँ जाता हूँ तो मैं गर्वान गर्वान्वित होता हूँ। ठीक है, वो हम लोगों की गलती हुई थी, हार गए थे, इस बार किशोरी लाल शर्मा जी को जिताकर हम लोग उनको विश्वास दिलाएंगे कि आप फिर से अपने घर आइए, आप आप आइए, प्रियंका जी आए या कोई भी आए, हम लोग आपको अपने पलकों पर बैठाएंगे।
अपना शुभ नाम बताइए।
जी विनय दुबे।
विनय जी, क्या माहौल है अमेठी में?
माहौल बहुत अच्छा है और जो गांधी परिवार के हनुमान जी अमेठी में आ चुके हैं, जिस प्रकार जी बिल्कुल मान चुके हैं।
आप लोग उनको हनुमान जी मान चुके हैं?
जिस तरह से श्री रामचरित मानस में राम भगवान राम के ऊपर संकट पड़ा था, संकट के समय उन्हें हनुमान जी मिले थे और आखिरी तक उनके साथ अहंकारियों से लड़ाई लड़ी। उसी तरह 40 साल से गांधी परिवार की सेवा कर रहे गांधी परिवार के हनुमान जी अमेठी आ चुके हैं। जिस तरह से smiriti irani जी बाहर जाके बोलती हैं, अमेठी को लंका बोलती हैं, अमेठी की जनता को दरिद्र बोलती हैं, अमेठी की जनता को बोलती हैं कि गोबर से निकाल के अनाज खाते हैं, तो उस अहंकारी लंका को हराने के लिए हनुमान जी का प्रस्थान यहाँ पर हो चुका है। और अमेठी की जनता इस बार जो 2019 में भूल कर चुकी थी जुमलेबाजी में, तेरह रुपए किलो चीनी के चक्कर में हर सुबह उठते थे तो हम लोग यही सोचते थे चलो आज अच्छे दिन आएंगे, फिर पूरा दिन बीत जाता था, फिर सोच सोच जाते थे अच्छे दिन आएंगे, लेकिन अच्छे दिन के चक्कर में अमेठी का इतना बुरा हाल हो गया। यहाँ पर जो Rahul Gandhi जी ने या गांधी परिवार ने विकास किया था वो भी यहाँ से गायब करवाने का काम smiriti irani ने किया है। तो और Rahul Gandhi हमारे मुखिया थे, यहाँ के सांसद थे, एक उनकी अच्छाई थी यहाँ से सांसद थे, तो यहाँ पाँच छः सांसद ऐसे थे कि उनका भी विकास का निधि का पैसा, पैसा अमेठी के विकास के लिए लगता
तो उन्नीस में Rahul Gandhi को हार का सामना करना पड़ा, उसके बाद लोग कहते हैं वो आए नहीं, फिर इस बार उनको उम्मीद थी आएंगे।
बिल्कुल आए, चार बार आए। कोरोना समय में जब यहाँ की सांसद महोदया वीडियो कॉलिंग पर अमिताभ छड़ी खेलती थी, प्रधानमंत्री जी घर में बैठे थे, मन की बात करते थे, तब Rahul Gandhi जी ने अमेठी और रायबरेली के लिए स्वास्थ्य सुविधाएं, राशन, जितनी भी कोशिशें उनसे हो पाई और अमेठी के लोगों के लिए जो बाहर थे, प्रदेश में थे, उनके लिए गाड़ियाँ उपलब्ध कराई। तो जो ये इल्ज़ाम लगाते हैं, हमेशा
मतलब अमेठी के बीच Rahul Gandhi रहे आप।
हाँ रहे विकास के रूप में, सहयोग के रूप में, सहयोग के रूप में हमेशा लगे रहे।
रहे, हमेशा रहे।
कोरोना काल में मदद करते रहे। उनकी जो योजनाएं थी यहाँ अमेठी के लिए, आप स्वास्थ्य के बारे में बात करते हैं, वो परिवार यहाँ प्रतिदिन प्रतिमाह जो सचल की गाड़ियाँ चलती थी उस पर एक करोड़ रुपए प्रति, प्रति माँ खर्चा करते थे, उनसे ज़्यादा पूरे कोई लोग पूरे देश में कोई भी लोकसभा सदस्य नहीं है, कोई संसद सांसद नहीं है जो इतना पैसा खर्चा करे। उस परिवार ने यहाँ के लिए बहुत कुछ किया है।
आपका शुभ नाम सर?
ओम प्रकाश द्विवेदी, किसान कांग्रेस जिला अध्यक्ष अमेठी।
अच्छा, कांग्रेस से ही हैं आप।
जी हाँ।
तब तो आपको आप फिर तो Rahul Gandhi के पूरे तरीके से पक्षधर हैं।
Rahul Gandhi के नहीं, <clears throat> गांधी परिवार से ही अमेठी जानी जाती है।
हाँ।
मैं सेना में रहा, पहले मैं देशभक्त हूँ, उसके बाद जो है वहाँ से आकर के अब समाज की सेवा कर रहा हूँ, अपने जन्मभूमि की सेवा कर रहा हूँ, अमेठी से हूँ।
अच्छा।
आपको मैं बताना चाहूँगा, अमेठी के इतिहास में थोड़ा सा आप जाइए तो यहाँ पर जो कुछ भी हुआ है विकास, विकास की जो गंगा आप देख रहे हैं, वो चाहे थोड़ी हो या ज़्यादा हो, वो सिर्फ गांधी परिवार की देन है। हम 65 ईयर से जो है हमारी इसी विद्यालय में हम आया करते थे पढ़ने, एग्जाम देने के लिए। हम गड्ढे इतने अस्सी के पहले इतने इतने गड्ढे थे। जब संजय गांधी आए तो अमेठी को लोग जाने। मैं जब फोर्स में गया 84 में, तो जब बताता था कि मैं कहाँ का हूँ तो बोलते थे कि भाई सुल्तानपुर, सुल्तानपुर का हूँ, किस जिले का हूँ, सुल्तानपुर का हूँ। सुल्तानपुर कहाँ है? यूपी में है, नहीं मालूम सुल्तानपुर कहाँ है। तो मैं बताता था अमेठी, तो वो कुर्सी छोड़ के खड़े हो जाते। वो अमेठी जहाँ गांधी परिवार की अमेठी, हाँ हाँ, सम्मान मिलता था। लोग सम्मान के लिए जीते हैं। जो कुछ आज आपको दिखाई दे रहा है, ये इंटर कॉलेज भी दिखाई दे रहा है तो उन्हीं के नाम का है यहाँ, समझे, सब कुछ उन्हीं की देन है, कुछ अन्यथा है ये नहीं है। सिर्फ दो चीज़ पाँच सालों में जो कि कांग्रेस ने बुनियाद रखी थी और वो कोर्ट में लफड़ा चल रहा था, एक जो है बाईपास और एक ओवरब्रिज, दो चीज़ लोग गिनाते हैं। तीसरी चीज़ इनको आप पूछ लीजिए कि अमेठी में क्या किया है, तो मैं शर्त के साथ कह सकता हूं कि मैं छोड़ दूंगा अपना पद, मैं पार्टी छोड़ दूंगा, मैं जो है बिल्कुल राजनीति से संन्यास ले लूंगा। दो काम के अलावा वो भी कांग्रेस की देन थी, लेकिन कोर्ट में केस था इसलिए वो बन नहीं पाया था।
बिल्कुल।
वो
ये बताइए, आप यहीं के रहने वाले हैं रायबरेली के?
जी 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 नहीं रायबरेली नहीं अमेठी जनपद है।
अरे सॉरी, अमेठी के।
हाँ जी जी।
अ, अमेठी के मुद्दे इस बार के चुनाव में क्या हैं? 2024 का मुद्दा क्या है? क्या जो एक परिवार के इश्यूज पर चीज़ें थी, या ये कहा जा रहा था कि Rahul Gandhi चुनाव लड़ेंगे, उन मतलब उन चीज़ों को लेकर के परिवार का भी कोई मुद्दा या कोई असल मुद्दा भी है जिस पर ये चुनाव हो रहा है?
अ, जैसा कि हम लोग देख रहे हैं ना कि ये मुद्दा जो है अब की बार विकास का ही रहा है और दीदी ने जिस प्रकार से अमेठी में जो है विकास किया या अमेठी को अपना परिवार मान के चौदह में चुनाव हारने के बाद भी अमेठी में बरकरार रही, तो इससे स्पष्ट हो गया। उसको देखते हुए Rahul Gandhi यहाँ से नामांकन ना करके रायबरेली से नामांकन किए, तो कोई मुद्दा नहीं है। दीदी विकास के नाम पे चुनाव जीत रही है और भारी मतों से जीत रही हैं।
तो आपको लगता है कि Rahul Gandhi क्या smiriti irani से डर के यहाँ से चुनाव?
ये हमको नहीं, ये आम पब्लिक को लग रहा है कि Rahul Gandhi यहाँ से डर के अमेठी रायबरेली चले गए जो है।
पर वो तो कह रहे हैं kl sharma उनके हनुमान हैं और वो मतलब राम को जब संकट पड़ा तो हनुमान सामने आ गए।
नहीं नहीं, कहने को तो कुछ भी कहा जा सकता है, कहने को तो कहा जा सकता है ना कि हनुमान है ये, लेकिन कुछ नहीं है, वो एकदम डर चुके हैं, इसलिए वो चुनाव यहाँ से न लड़ के अपनी एक इज्जत बचाते हुए वो चले गए रायबरेली।
हम्म। आपका शुभ नाम सर?
भैया हम तो मीडिया अपना बोलब मैं रात में सो नहीं मिले।
अच्छा, मीडिया के। अच्छा बिल्कुल। तो ये अमेठी के लोग हैं जिन्होंने अपना पक्ष रखा, उन्होंने बताया कि क्या इश्यूज हैं उनके, किसका मुद्दा है, कौन चुनाव जीत सकता है, किसके बारे में जनता सोच रही है। ऐसे तमाम वीडियोस देखने के लिए आप जुड़े रहिए एबीपी के साथ।